अज्मिल्लाइम श्यटान रर्जीम, बिस्मिल्लाइरामान रहीम, असलाम अलेकुम स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है, स्लीप, स्टेजिज अफ स्लीप, स्लीप डिसॉर्डर, स्लीप आईजीन, स्लीप इंडेक्शन, कोपिंग विद इंसॉम्निया, स्लीप क्या है, जैसा के नाम से जाहर है, स्लीप सोना, यानि अपने माइंड और बॉड़ी को रिलेक्स करने के लिए, दुबारा काम के लिए तियार करने को, आप एक कॉंशियस हालत से, अनकॉंशियस हालत में जाते हैं, वादर टाइम बिइंग, अपने माइंड और बॉड़ी को दुबारा काम के लिए तियार करने के लिए, तो इसको हम स्लीप कहते हैं, अब हमने, अगर देखे हमारी जिंदगी में जो सोना है, वो तकरीबन हमारी जिंदगी का एक थर्ड पार्ट है, वन थर्ड, यानि अगर हमारी जिंदगी तीस सा है, तो उसमें कमस कम 10 साल हम सोते रहें, तो सोना जो है, वो इतना ही इंपॉर्टन है जितना जागना, क्यूंकि अगर आप सोएंगे नहीं, तो आप अगले दिन का काम जो है, वो फिर उस तरीके से रिफ्रेश होके, फ्रेश होके नहीं कर सकेंगे, जो आप पहले की तरह नॉर्मली करते हैं, अब सोने के दुरान आपके मसल्स, आपका माइंड, आपकी बोडी के मसल्स, जो है, आपके नियूरान्स, वो एरा सारे रिफ्रेश हो जाते हैं, रिलेक्स हो जाते हैं, और फिर आप अगले दिन के लिए काम करने के लिए तियार हो जाते हैं, अब जो इस non-rapid eye moment है, दूसरा rapid eye moment sleep है. हम देखते हैं, के non-rapid eye moment sleep, इस stage में, कौन कौन सी stages आती है, ये cycle है, इसमें कौन कौन सी stages है. ये जो है, यह 90 मिनिट का एक साइकल होता है सोने के दुरान तो इसमें चार स्टेज़ होती है जो पहली स्टेज है नमबर वन स्टेज उसमें आप यह स्लीप की लाइट स्टेज है जिसमें आप थोड़ा सा रेलैक्स फील करते हैं और आपका ब्लेड पेशर लो हो जाता है आपके प्लेड प्रेशर लो हो जाता है और आप जो है वो गहरी नीद में तो नहीं लेकिन लाइट सी आपको नीद आ जाती है और जो फालूड वाई दा डीप स्लीप दूसरी जो स्टेज है वो तक्रीबन 45% स्लीप का इसा है यानि यह 5% स्टेज 1 स्टेज 2 45% यह ज़रा डीप स्लीप होती है उससे इसके बाद फिर नेक्स्ट टू स्टेजज हैं स्टेज 3 और स्टेज 4 जो स्टेज 3 है और स्टेज 4 इसमें स्लो वेव स्लीपिंग होती है यानि आप जो पहली स्टेज है उसमें आप थोड़ा स्कून मेह सूस करते हैं और वे द पैसेज ऑफ टाइम अप थर्ड स्टेज में आकर आहिस्ता एस्ता नीन की अगोश में चले जाते हैं deep sleep में चले जाते हैं यही वो स्टेज है जिस में sleep disorder होते हैं यानि आप खौव भी आते हैं कई बचे हैं उनका बा सतर गीला हो जाता है कई बचे रात को डरते हैं तो यह sleeping जो cycle है non-rapid eye moment का साइकल है. उसकी चार स्टेज़ेश जी. अब इसके बाद ये जो 90 minutes का साइकल होता है non-rapid eye moment का, ये ख़तम हो जाता है. इसके बाद जो हो अगला साइकल शुरू होता है जिसको हम rapid eye moment tastesे है. वो साइक्ल कहते हैं ये 90 मिनट के बाद ये स्टेज शुरू होती है और ये 10 मिनट से 40 मिनट तक चलती है ये डीप स्लीप होती है इसमें आप हर चीज भूल जाते हैं हसर नींद ये होती है तो इसमें जिस तरह के पहली स्टेज थी पहले साइकल की blood pressure low हो जाता है respiratory system low हो जाता है आपका relax करते हैं इस वाली जो stage है इसमें आपका blood pressure तेज हो जाता है आपका respiratory system जो है वो भी थोड़ा increase हो जाता है तो यह जो है तकरीबopend जैसे मैंने अगता है 10 से 40 मिनट तक ही this stage होती है जिसको हम गहरी नीन की स्टेज करते हैं अब ये तो दो स्टेज़ेज होगी ही सोने की दो साइकल जिसमें मुक्तलिफ स्टेज़ेज हैं पहले साइकल में और दूसरे में तो इसके बाद अब हम देखते हैं कि स्लीपिंग डिस आर्डर क्या है यानि किस वज़ा से जो है उन नीद आपकी डिस्टर्ब होती है आफ को大 ग Buch है कि जब बचा, इंसान छोटा होता है बचा होता है उस वक्त उसकी नीद काफी ज्यादा होती है बच्चा जयादा सोता है तो विद दे पैसिज आफ टाइम जो है वो नीद या कम हो जाती है या ज्यादा हो जाती है अगर इ अगर वो stress में नहीं रेलैक्स है, तो उसके नहींड हो सकती है चाहे और ओल्डर स्टेज में हो या यंग स्टेज में हो जो स्लीप में आपकी चेंज़ आती हैं वो मुक्तिफ उसकी रीजन्स हो सकती है इस स्टेजस्का अधेयाा, फिजिकल इलनेस्ट हो सकता है कुछ लोग drugs भी लेते हैं, जिसकी वज़ासे आपकी नीड एफेक्ट होती है, तो जो chronic use है, ड्रग्स का, उसकी वज़ासे जो है वो आपकी नीड कम हो जाती है, क्योंकि आप जो है वो, आपकी जो equilibrium है, जो balance है आपका वो disturbed हो जाता है, इसके वजह से सोने में आपकी कम ही हो जाती है अब डिसॉर्डर स्लीब डिसॉर्डर की कितनी टाइप से हमने स्लीब डिसॉर्डर देखा जिसमें आपका सोना जो है आपकी नीन डिस्टर्ब होती है अब यह नीन डिस्टर्ब कितनी तरह से होती है यह दो तरह से है प्रैमरी स्लीब डिस ओरडर है और स्कैंडरी स्लीब डिस ओरडर है जो प्रैमरी स्लीब डिस ओरडर है इसमें सोने से उठने के दर्मयान जो है वो आप अगर डिस्टर्ब हो जाते हैं फिजिकली या मेंटली जिस भी तरीके से आप डिस्टर्ब हो जाते हैं और आप नीन से जाग जाते हैं तो उसको प्रेमरी स्लीब डिसॉर्डर कहती है दूसरा हजी, Scandry Sleep Disorder, वो डिप्रैशन के बज़ा से हो सकता है, वो किसी दर्द की बज़ा से हो सकता है, किसी आउर्गन में अपके पेन है, आपका सरदर्ध कर रहा है, आपकी टंगों में दर्द है, या आपकी कोई चोट लगी हुई है, तो वो स्केंडरी स्लीप डिसार्डर में आ जाएगा अब स्लीप हाईजीन यानि जो फैक्टर्ज जो आपकी नीन को इंप्रूव करते हैं उनको हम स्लीप हाईजीन करते हैं इसमें ये है के आपके सोने और उठने का जो है वो टाइम फिक्स होने चाहिए पसके आप शाम की नमाज पढ़के रात की नमाज पढ़के सोते हैं और सुबह जब आपका फिक्स टाइम है कि आपने सुबह उठके नमाज पढ़नी है तो ये आपकी जो नीन है इसमें डिस्टर्ब नहीं होगी आपको पता है कि मैंने इस उत सोना इस उत उतना है तो इस दुरान आपकी नीन डिस्टर्ब होने के चैंसिस कम होते हैं दूसरा यह है कि जो फिजिकल एक्टिविटीज है शाम को आप वो बढ़ा दें बाउब कर सकते हैं कोई गर का काम है वो कर सकते हैं आपकी नीन का जो टाइम है उस वक तक तो तब ही आपको जो है वो नीन अच्छी आती है यह है कि जहां पर आप सो रहे हैं अगर सर्दियों का मौसम है तो गरम कमरा निस्पतन होना चाहिए अगर सर्दियों का मौसम है तो निस्पतन ठंडा कमरा होना चाहिए आप दूसरा जो सूजिशन है के अगर आपने नीन देनी है तो बिलकुल लाइट सी कोई सिनेक सुगारा आप खाके सौएं तो आपको नीन बेतार हती है दूसरे यह जब आप लाइट एक्सेसाइज करते हैं जैसे रेलकसेशन है आप नमाज परते हैं लाइट सी एक्सेसाइज भी है रेलकसेशन भी आपका मैंड जो है एक साइट फिर हो जाता है तो यह भी आपकी स्लीप को बढ़ाने में मदद करता है दूसरी बात यह है कि आप उसी वक्त बैड में जाएं जब आपको नीद आ रही हो अगर आपको नीद नहीं आ रही है आप बैड में जाके लेटेंगे तो इस तरह से आप जो है वो प्रापर सो नहीं सकेंगे क्योंकि पहले आपका टाइम जाया होगा उस वक्त तक जब तक आपको नीद आएगी काफी स अरा आप कर टाइम वो जाया हो जाएगा दूसरी बात यह है जैसा कि हम आम तौर पे कहते हैं कि बैड टाइम में आप कोई बहुत हैवी जो है भॉन खाना ना खाएं अगर आप हैवी खाना खाएंगे तो आपको नीद नी आएगी ना चाह प पत्ति वाली इस तरह से के लोग पीते हैं, तो आप उस को अगर इस्तमाल करेंगे तो प्रापर्ली आप सो नी सकेंगे. इसके लावा कोई आप अनरजी ड्रिंक या इस तरह का कोई ड्रिंक है, उसको भी यूज ना करें, अलकोहल टाइप इस तरह की चीज़ को भी यूज ना करें सोते हुए तो ये भी आपकी नीन को डिस्टरब करेगा. स्मोकिंग भी ना करें ड्रग्स का यूज भी ना करें सोते हुए अगर आप ये वाले काम करेंगे तो जो है आपकी नीम जो है वो इंप्रूव हो अब इंसेक्शन्स क्या हैं सोने के लिए साइकलोजिकली यानि आप नफसियती तोर पे अगर सोना चाहते हैं डीप सिलीप आपको चाहिए तो आप चंद ये वाले जो हैं वो काम करेंगे एक एक्सेसाइज टाइब करेंगे नफसियती एक्सेसाइज जिसकी बज़े से आपको नीम बेटर आएगी अगर आपको नीन नहीं आ रही यह वाली एक्सेसाइज करेंगे तो आपको नीन आएगी इसमें यह है कि आप सोते हुए जब आप जो आपका नॉन रैपिड आई मुमेंट का साइकल है उसमें आप आँके बंद करें और इमेजिन करेंगे आपके पास एक ब्लैक बोर्ड है और आपके पास चौक है उसमें आप बड़ा सा एक दाहरा लगा रहे हैं उसके दरम्यान जो है दाहरे के अंदर एक्स लिखते हैं पिर उस X को आप मिटाने की कोशिश करते हैं, इस्ता इस्ता दर्मयान से शुरू करते हैं और साइडों पर मिटाते जाते हैं और ये ख्याल करना है कि वो जो दाइरा है वो ना मिटे। इसके बाद आप उसकी लेफ्ट साइड के उपर आप डीपर लिखेंगे। ठीक है? पिर उसको मिटाना शुरू करेंगे, जब उसको मिटा देंगे तो आप फिर डीपर की तरफ देखेंगे। इसी तरह उसको फिर 99 पे ले जाएं, फिर वो ही दोहराएं, फिर उसको 98 पे पिर 97 पे ये करते जाएं, करते जाएं, तो एक वक्त आएगा कि आपको बहुत गहरी नीन आजाएगे। जब आप इस तरह ये एक्सराइज करते हुए सो जाएंगे, तो जब आप उठेंगे सुबा को तो आप रेलेक्स होंगे बिलकुँ। आपको फिल होगा कि जो आपकी नीन है, वो बहुत डीप थी और आपने पूरी तरह से बर्पूर नीन की है और आप रेलेक्स होगे। अब हमने देखना है कि जिनको नीन की कोई बिमारी होती है जैसे इंसोमनिया है, आपकी हमेशा से नीन जो है वो अर्सा से डिस्टर्ब हैं, तो आप क्या करेंगे, कौन सी अदाद जो है वो यूज करेंगे। इसके लिए ये है कि आप एक्सराइज करें रेगुलर एक्सराइज करें। सुबा भी करें। टाइम हो तो आप शाम को भी एक्सराइज करें। और दूसरी बात ये है कि तमाकुनोशी से परहिज करें। स्मोकिंग ना करें। और अलकोहल से परहिज करें। और ऐसी कोई भी चीज इस्तमाल ना करें। जिस से आपका कुछ लोग जो हैं वो सोने के लिए मैडिसन लेते हैं रेलैक्सिंग मैडिसन लेते हैं आप बिलकुल उसका यूज तरक कर दें अगर ले भी रहे हैं तो आइस्ता आइस्ता करके उसको छोड़ दें इसके बाद जब आप एक्सिसाइज करना शुरू कर देंगे सुबा शाम वो आपकी नीन को इंप्रूब करेगा फिर आप मैडिसन जो है वो प्रापर जो आप ले रहे थे पहले नीन के लिए अगर आप उसको भी आइस्ता इस्ता तरक कर देंगे और जो मैंने पहले मैथड बताया आपको स्लीपिंग इंस्ट्रेक्शन में जो आप एक्सिसाइज करेंगे नौन रैपिड आई मॉमेंट के दुरान तो वो आप करेंगे तो आपकी स्लीप जो है वो बेतर हो जाएगी और इंसोम्निया से आपको नजात मिल जाएगी तो आज का जो लेक्शर है वो यहीं तक इंशालला अगले लेक्शर में लिलते हैं थैंक्यू वर्य मच्छ